Hey everyone, what's up? I hope you are doing well and safe at home. आज मैं एक Q tip and D I Y homemade kajal की हेल्प से एक स्मोकी लुक क्रिएट करने वाली हूँ। तो ये डी I Y kajal को लेकर ऑलरेडी एक वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड किया हुआ है। अगर आप लोग अभी तक इसको नहीं देखा तो आई बटन में क्लिक करके इसे ज़रूर देख लीजिए। तो मैं अपने फेस में मॉइस्चराइज़र एंड प्राइमर लगाने के बाद अप्लाई कर रही हूँ एक कॉन्सीलर। आप कोई भी कॉन्सीलर अप्लाई कर सकते हैं। तो अब मैं इसको सेटिंग कर रही हूँ एक सेटिंग पाउडर की हेल्प से और इसको बहुत ही अच्छे से सेट करना है ताकि कोई भी आ, मतलब हार्श लाइन क्रिएट ना हो। और ये एक स्मोकी आई लुक क्रिएट करने वाली हूँ तो बहुत ही अच्छे से सेट करनी है। एंड now मैं अप्लाई कर रही हूँ हमारा जो होम मेड डी I Y kajal है उसको इस क्यू टिप की हेल्प से। ये डी I Y kajal एक पाउडर फॉर्म में है तो इसको लगाने से पहले ना घोलना पड़ती है। तो मैं हमेशा ढक्कन पे थोड़ा सा kajal लेके उसको नारियल तेल के साथ यानी कि कोकोनट ऑयल के साथ मिला के इसको घोल लेती हूँ और फिर अप्लाई करती हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा थिक है यानी गाढ़ा है और एक तरफ से आप लोग कह सकते हैं कि ये स्मज प्रूफ भी है। तो ये कहना गलत नहीं होगा क्योंकि आप लोग खुद ही देख के समझ सकते हो कि मैं इसको क्यू टिप से ब्लेंड कर रही हूँ लेकिन ये इजीली ब्लेंड नहीं हो रही है। तो फर्स्टली मैं अपने अपर आईलिड पे kajal अप्लाई कर रही हूँ और क्यू टिप के दूसरे पोर्शन की हेल्प से मैं पूरे आईलिड पे बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आई थिंक मुझे ज़्यादा बारीकी से समझाना नहीं पड़ेगी आप लोगों को। आप अगर थोड़ा सा ध्यान देकर इसको देखें तो समझ जाओगे। मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड भी नहीं किया। अगर आप थोड़ा सा ध्यान देकर इसको देखो ना तो बहुत ही इजीली समझ जाओगे कि ये लुक आप लोग क्रिएट कैसे कर सकते हो। और अगर एक बार समझ जाओगे ना तो I hope कि आप लोग बहुत ही इजीली इसको क्रिएट भी कर पाओगे। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो मैं अपने लोअर आईलिड पे kajal अप्लाई कर लिया है ऑलरेडी और outer eye corner to middle तक मैं kajal को बहुत ही अच्छे स्मैश कर रही हूँ। और आप मैं स्विच ब्यूटी पैलेट से ये जो दो कलर आप लोग देख रहे हैं मैं ये दो कलर मिक्स करके कट क्रीज तक अप्लाई करनी है ताकि इसका लुक और भी थोड़ा सा शार्प बन जाए और भी थोड़ा सा इन्हेंस हो जाए। अगर आप लोग चाहते हो ना तो पहले वाला स्टेप पे आप लोग स्टॉप कर सकते हो यानी कि kajal अप्लाई करने के बाद, लेकिन मैं थोड़ा सा और इन्हेंस करना चाहती हूँ। जो कलर मैंने पहले अपने अपर आईलिड पे अप्लाई किया था अब लोअर आईलिड पे सेम कलर ही अप्लाई करनी है जैसे कि मैं अभी कर रही हूँ। तो इसको भी बहुत ही अच्छे से स्मैश करनी है अपने जो आउटर आई कॉर्नर है, आउटर आई कॉर्नर तक।
एंड now मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा। आप कोई भी मस्कारा अप्लाई कर सकते हो जो भी आपके पास अवेलेबल है। मैंने ना यहाँ पे कोई भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की नाम नहीं बताया कि आपको ये लुक क्रिएट करने के लिए वही प्रोडक्ट यूज़ करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, सिर्फ या इतने तक फॉलो करनी है कि मैं जिस तरीके से अप्लाई कर रही हूँ, जहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ, जिस तक अप्लाई कर रही हूँ, बस ये आप लोग फॉलो कीजिए। दैट डज नॉट मैटर कि आप कौन सा ब्रांड के प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं। तो मैं वही DIY kajal और एक टूथपिक के बैक साइड की हेल्प से मैं अपने लोअर वाटर लाइन पे kajal अप्लाई कर रही हूँ और वही चीज़ से मैं अपना इनर कॉर्नर भी ड्रॉ कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा इजी एक ट्रिक है। I think eyeliner apply करने से भी ज़्यादा इजी है। अगेन मैं स्विच ब्यूटी पैलेट से एक स्किनी कलर यानी कि बनाना शेड भी आप लोग कह सकते हो, तो उसको लेकर मैं अपने ब्राउ बोन पे अप्लाई कर रही हूँ। तो इसको अप्लाई करने के बाद ही हमारा जो फाइनल लुक है वो क्रिएट हो जाएँगे। एंड then आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो फाइनल लुक है ये कैसा है।
तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेरा फाइनल लुक क्रिएट हो चुकी है। मैंने यहाँ पे कोई फेक लैशेस नहीं पहना है। अगर आप लोग चाहते हो तो फेक लैशेस पहन सकते हो। तो आज की वीडियो आप सब लोगों को कैसा लगी है मुझे कमेंट करके बताना ना बोले। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you so much for watching.